नंबर दो के लिए। अगला पूछ रहा है, छत्तीसगढ़ के जनजाति बहुल्य क्षेत्र में कौन सी अनुसूची लागू है? अब ये बोल रहा है, अगर आप देखोगे संविधान पढ़ोगे तो संविधान में आपको अनुसूचियां मिलेगी, तो उन अनुसूचियों में अगर आप देखोगे तो छत्तीसगढ़ में जो जनजाति है वो कौन से अनुसूची के अंतर्गत आता है, इसकी बात हो रही है। भाई आपको बिना दिमाग लगाए आपको देखना है छत्तीसगढ़, आपको देखना है क्या छत्तीसगढ़। अगर आप छत्तीसगढ़ <coughs> देख रहे हो, सॉरी मेरा खांसी आ रहा है भाई, मैं पहले से बता दे रहा हूँ, बारिश चल रहा है आपके लिए भी और मेरे लिए भी, तो ऐसे मत समझना कि टीचर भगवान होता है उसको कुछ ही नहीं होगा, भाई हमको हम भी बीमार पड़ सकते हैं। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है क्या छत्तीसगढ़, ये आपके लिए कितना पांच अक्षर का है, आपको सीधा सीधा बिना दिमाग लगाए याद रखना है क्या पांचवी अनुसूची में। क्या पांचवी पास से तेज है, कौन बनेगा करोड़पति आप खेल सकते हैं। आपको याद रखना है क्या पांचवी अनुसूची छत्तीसगढ़ जो है, छत्तीसगढ़ की जो जनजातियां हैं आपके लिए पांचवी अनुसूची के अंतर्गत आता है संविधान में। क्लियर जी? अगला अगला प्रश्न देखते हैं, वेरियर एल्विन किस रचना से संबंधित है?
याद रखना है। यहाँ
अब मतलब ये कोई ना कोई राइटर है, कोई ना कोई लेखक है, एक चर्चा कर लेते हैं किसके लिए वेरियर एल्विन। ये जो वेरियर एल्विन है ये है भाई एक समाजशास्त्री। समाजशास्त्री मतलब क्या होता है? समाज में जाते होंगे वो शास्त्र धर धर के पढ़ते होंगे, ऐसा बात नहीं है भाई, आराम से लोग जाएंगे, एक समाज का पूरा अवलोकन करते, क्या खाते हैं क्या पीते हैं, इनको क्या पसंद है, अगर लड़की देखते हैं तो क्या क्या देखने जाते हैं, इनका विवाह होता है तो कैसे होता है, डोकरी डोकरा में अगर झगड़ा होता है तो कैसे, हर एक चीज को अगर एक बुक में जाके लिखेंगे और पूरा एनालिसिस होता है, किसमें निषेधात्मक चीज क्या होता है, सकारात्मक क्या चीज होता है, नकारात्मक क्या चीज होता है, अगर इन सब को एक बुक के रूप में, मतलब आप उस बुक को पढ़ लोगे और जिस जनजाति के बारे में रहेगा, जिस जाति के बारे में रहेगा, अगर आपको पूरा ज्ञान हो जाएगा तब उसी क्या बोलेंगे हम लोग, समाज शास्त्री। ठीक है, तो वेरियर एल्विन आपके लिए क्या हुए, एक समाजशास्त्री है भाई, फेमस समाजशास्त्री, इसीलिए आपको मैं बता रहा हूँ, नहीं तो मैं नहीं बताता। आपको याद रखना the tribal economy, tribal economy, tribal मतलब क्या होता है जी, जनजाति। ठीक है, मैं आपको कंसेप्ट दे रहा हूं, आपको याद करना है, चारों चारों प्रश्न पूछा हुआ है इसलिए एक ऑप्शन में डाला हूं मैं, तो आपको याद रखना है जनजाति। अब जनजाति है तो वहां सांप एकदम नॉर्मल चीज है। अब सांप किसके पास रहता है, अभी आप एक दिन पहली कल नाग पंचमी मनाए हो, आप देखे होगे ना, तो नाग पंचमी मनाए हो तो नाग पंचमी में क्या रहता है आपके पास, किनका हो जी वो सवारी शंकर जी का, तो शंकर जी दया करेंगे तब तो, तो दया शंकर नाग, तो आपको याद रखना दया शंकर नाग है द ट्राइबल इकोनॉमी के लेखक। दूसरा बोल रहा है the Maria Gond of Bastar, बोल रहा है the Maria Gond of Bastar, ये किसकी किताब है करके, तो आपको याद रखना है भाई। देखो हम लोग गुड मॉर्निंग बोलते हैं क्या, तो आपको याद रखना है क्या, जॉर्ज गियर्सन। तो आपको याद रखना है क्या, जॉर्ज ग्रियर्सन। तो आपको याद रखना है भाई जॉर्ज ग्रियर्सन। तो आपको याद रखना, गोंड से याद रख लेना जॉर्ज या गियर्सन। जैसे आपको क्या करते बने हो, रिलेट करते बने। आपको याद रखना है द कमार, द कमार की बात कर रहा है भाई कमार, तो कोमल सर को याद रख लेना, कोमल और सर, ठीक है जी। तो आपको याद रखना है क्या, श्यामा चरण दुबे। तो आपको याद रखना है क्या, श्यामा चरण दुबे, वो है क्या द कमार के राइटर। अब हम लोग चलते हैं किसके लिए, the Muria and their Ghotul, ये है भाई वेरियर एल्विन का। तो आपके लिए आंसर होगा क्या, the Muria and their Ghotul. इनके साथ इन्होंने लिखा है क्या, the Agaria, the Baiga, the Baiga, the Agaria, the Muria and their Ghotul, ये सब बुक के रचनाकार है, रचयिता है आपके लिए कौन, वेरियर एल्विन। वेरियर एल्विन एक कौन है, समाज शास्त्री। तो आपको चीजों को रिलेट कर करके, रिलेट कर करके पढ़ना है भाई, क्लियर। आगे चले क्या।